प्रियोजना अप्र जाएंगे आपको वीडियो देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उनके लिंक मिल जाएंगे आप महाँ जाकर देख सकते हैं या इस्टिडि मित्र की चुरास्तान जीके की प्लेइस्ट है उसके अंदर भी जाकर आप वीडियो देख सकते हैं और चंबल नदी और कुछ अन्य नदियो के उपर भी मैंने वीडियो अपलोड किये हैं तो आप उसको भी जाकर देख सकते हैं अगर आपको चंबल नदी का वीडियो देखना है तो इसमें जो हम परमुक बाते हैं वो ही डिस्कस करेंगे ठीक है चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं चम्मल घाटी परियोजना उसों चम्मल घाटी परियोजना जो है चम्मल नदी परिस्तित है और चम्मल नदी का जो उदगम होता है वो जनापाओ की पहड़ियां मध्य परदेश से इस नदी का उद्गम होता है और ये राजस्तान के छे जिले चिताओडगर, कोटा, बुंदी, सवाई मादवपूर, करॉली और धोलपूर होते हुए उत्तर परदेश के अंदर, यमूना नदी के अंदर जाकर ये मिल जाती है ठीक है और इस नदी पर कुल चार बांद बनाय गये है कुल, पहला है गांदी सागरबान, ये आपको important है कि एक तो ये चीज़ ध्यान रखना है कि चंबल नदी का जो उद्गम में राजस्तान में किस दिशा से होता है, तो ये होता है दक्षिन दिशा से आती है, राजस्तान के अंदर जो प्रिवेश करती है, चंबल बना हूआ है चंबल नदी पर, वो गांदी सागरबान बना हूए है, और वो कहां बना हूआ है वो मध्य प्रदेश के अंदर ठीक है, राजस्तान में नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है, मंसोर के अंदर इस्तित है गांदी सागरबान फिर दूसरा बना है, returning, जराना प कोटा की सीमा बनाता है तो दोने ही जिलों के अंदर आता है ये ध्यान रखना और चोथा बान जो है कोटा बेराज है ठीक है चार बान दोस्तों आपको जो चंबल नदी का परवा जो है उस हिसाब से आपको ये चारो नाम जो है सीक्वेंस से याद होने चीए गांधी राना पृताब सागरबान जमार सागरबान और कोटा बेराज आपके पास अगर दोस्तों कोई ट्रिक एक अच्छी बात अगर आपने ट्रिक से आद कर रखा है तो नहीं है तो दोस्तों एक छोटी सी ट्रिक है व्यसको आप डैरेक्ट भी आद कर लेना चारी बांद को ये छोटी सी लाइन ध्यान रखने की चंबल नदी की जो गरज है तब स्धिया दक इसको है तो गांधी सागर बांद आ जाये गैसे रह से राणा परताफ सागर जैस से जमार सागर और कोटा से कोटा वेराज ठीक है और ये दोस्तों जो परियोजना है चंबल नदी घाटी परियोजना ये राजस्थान और मध्य परदेश की दोस्तों इसमें 50-50 परतिशत की साज़ेदार ये ठीक है तो दोनों जो है बराबर के हिस्सेदार है इसके अंदर चंबल नदी घाटी परियोजना में कब शुरू हुई थी ये 1953 के अंदर इसकी शुरुवात हुई थी और इसका दोस्तो जो निर्माण है चम्बल घाटी प्रियोजना पर जो ये चारो बांद बने ये तीन चरण के तहद बने पहले चरण के अंदर कोटा बेराज और गांदी सागरबांद का निर्माण हुआ उनिसो तरेपन में प्रारम हुए और 1960 के अंदर जाके ये कम्पलीट हो गए पहले चरण के अंदर कौन का निर्माण हुआ है कोटा बेराज और गांदी सागरबांद का ठीक है दूसरे चरण में राणा प्रताब सागरबांद का निर्मान हुआ और तीसरे चरण के अंदर जहार सागरबांद का ठीक है तीन चरण के अंदर ये पूरी हुई है पहले चरण के अंदर कोटा बेराज और गांधी सागरबांद दूसरे चरण में राना परताफ सागरबान तीसे चरण में जमार सागरबान ठीक है यह चार बांद हो गए जो चार बांद है दोस्तों इन में से तीन बांद जो है जमार सागरबान, राना परताफ सागरबान और गांधी सागरबान इन तीनों पर तो जल विद्यूद गरह इस थापीत है ठीक है और जो कोटा बेराज है इसको कोटा सीचाई बांद भी कहते हैं तो चम्बल नदी परिस्थित एक मात रबाण जिससे सीचाई की जाती है वो है कोटा बेराज ठीक है अब हम चारो जो दोस्तो बांद हैं इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं एक्जाम में इनसे भी प्रश्न बनते हैं जिन से कुल मिलाकर 115 मेगावार्ट विजली का उतपादन होता है कितना होता है 155 मेगावार्ट विजली का उतपादन होता है और 1960 के अंदर दोस्तो हमारे भारत के पहले प्रधान मंत्री पंडी जवानलान नहरू के दुआरा इसका उदघाटन किया गया था 510 मीटर इसकी लंबाई है और 64 मीटर दोस्तों ये उचा है तो गांधी सागरवान से खुल कितनी विद्यूत उत्पादन होती है 115 मेगावाट अगला है कोटा बेराज ये जो दोनों इनका निर्मान कावब हुआ है पर्थम चरण के अंदर 1953 से 1960 दोनों का उद्गाटन जो है पंडित जमानला नहरूजी के दुआरा किया गया ठीक है कोटा बेराज एक मातरवान जिससे सीचाई की जाती है ये मैं आपको बताया अभी ठीक है इसके लिए उससे सीचाई के लिए दो नहरे निकाले गई इससे बाईयों और से जो नहर निकाले गई इससे तो कोटा और बुंदी को सीचाई होती है और जो दाईयों और से जो नहर निकाले गई इससे कोटा बारा और मद्यपरदेश में सीचाई होती है तो मुखे रूप से जो है राजस्थान के अंदर चम्मल नदी से जो सीचाई हो रही है वो हो रही है कोटा बूंदी और बारा के अंदर ठीक है अगला है राणा परताब सागर बांद राणा परताब सागर बांद पर दोस्तो इसके जो जल विद्यूद कर रहा है 110 मीटर यह लंबा है और 36 मीटर उचा है यह जो बांद है लेकिन इसका जो फेलाव शेतर है वो करीबन 113 वर किलो मीटर है इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा जल भरा जा सकता है इसलिए सबसे ज़्यादा भराव शमता राणा परताब सागर बांद की है सबसे लंबा भान जो है वो है माही बजाद सागर बांद है और सबसे उचा भान जो है वो जाखम बांद है ठीक है ध्यान रखना और राणा परताब सागर बांद परी दोस्तो कनाडा के सेयोक से रावद भाटा परमाणू बिजलीarme की इस्ताफना की गई जो राजस्तान का पहला परमाणू बिजलीघ़ है दूसरा जो है बाशवडा में स्थापित किया जाएगा और देश का भारत का ये दूसरा परमाणू बिजलीघ़ है पहला जो है तारापूर महराष्ट के अंदर इस्तित है ठीक है अब चोते बांद के बारे में भी हम बात कर लेते हैं ये एक पिक अब बांद है और यहां इसका जो जल विद्धुद गरिए उस पर 33 मेगावाड की कुल मिलाकर तीन इकईयां लगाई गई जिन से 99 चूंकि ये राजस्थान और मद्भरदेश की 50-50 पर्तिशत की हिस्सेधारी की यह योजना है तो इसके तहित राजस्थान को जो इससे बिजली मिलती है वो मिलती है 193 मेगावाड और 193 मेगावाड मद्भरदेश को मिल जाती है आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडिय तो गांदी सागर्बान मैंने बताया आपको मध्य परदेश के अंदर है तो दो अप्शन तो वैसे कट गए अपने तीसरा और पहला ठीक है ये पहला कट गया और ये तीसरा कट गया सरदार सारोर और जो है नर्मदा नदीपर है गुजरात के अंदर ठीक है तो अपना जलपरपाथ जो है राजस्तान का सबसे ँच़ा जलपरपात है अगला मताशन सरित चंबल घाटी परियोजना में राजस्तान की सिदेशाईं किस्सीदार कितनी है सिदा सिंपल सांसर है 50-50% sendiri के साथ जैदार रेधार राजस्तान और मध्यपरदेश है चंबल घाटी परिय वो होती है कोटा बूंदी और बारा को चंबल घाटी परियोजना से कुल विद्ध्यो तुत्पादन होता है 346 मेगवाट जिसमें से राजस्थान और मद्ध्य परदेश को 113 मेगवाट विजली मिलती है चंबल घाटी परियोजना की शुरुवात हुई थी इसकी शुरुवात हुई थी 1953 उपन में और तीन चरणों में जाकल तीन चरणों में कुल मिलागर इस परियोजना का निर्मान हुआ था पहले चरण के अंदर दुस्तों गांधी सागरबान और कोटा विराज का निर्मान हुआ था दूसरे चरण में राना परताब सागरबान और तीसरे चरण में जमार सागरबान का निर्मान हुआ था तो ये था दोस्तों वीडियो आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा ठीके वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बता देना मिलते हैं अगले इसी चाइब रियोजना के किसी वीडियो के साथ जैहन जय भारत